Hello guys, welcome to my channel. आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप घर पे स्क्रब बना के कैसे अपनी स्किन को फ्लॉलेस और ब्यूटीफुल बना सकते हैं। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आठ आप होममेड स्क्रब्स अपनी जो बेसिक हमारी चीज़ें होती है घर पे उनसे कैसे बना सकते हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हम बनाएंगे बेसन हल्दी स्क्रब। देखिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच बेसन का लिया है, इसमें मैं एक चौथाई चम्मच हल्दी का डाल रही हूँ। आप इस मिक्सचर को मिक्स करने के लिए कच्चा दूध भी यूज़ कर सकते हैं या फिर शहद भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे रोज़ वाटर का यूज़ कर रही हूँ इस मिक्सचर को मिक्स करने के लिए। आ, मैंने यहाँ तकरीबन आधा चम्मच रोज़ वाटर लिया है ताकि ये प्रॉपरली इसमें मिक्स हो जाए। आपको क्या करना है, हाथों से ही इस पूरे मिक्सचर को ढंग से मिक्स करना है ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स आपस में ढंग से मिक्स हो जाएं। उसके बाद आपको इस पेस्ट को लेके अपने हैंड्स पे या फेस पे स्क्रब करना है सर्कुलर मोशन में। तकरीबन आप दो से तीन मिनट तक स्क्रब करिए सर्कुलर मोशन में और उसके बाद आप अपने हैंड्स को या फिर फेस को वॉश कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बनाएंगे टोमेटो शुगर स्क्रब। इसके लिए मैंने एक कटा हुआ टमाटर लिया है। इस पे मैं सिंपली जो चीनी होती है उसको ये देखिए इस पर स्प्रिंकल कर रही हूँ और इसमें हमें कुछ नहीं करना है, सिंपल इसको हमें ऐसे ही स्क्रब करना है अपने फेस पे। ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेथड है डेड स्किन को रिमूव करने का। आप सिंपल सर्कुलर मोशन में अपने फेस पे और हैंड्स पे इसको रब कर सकते हैं और उसके बाद दो से तीन मिनट बाद अपने आप वॉश कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बना रहे हैं कॉफ़ी ग्राउंड स्क्रब। इसके लिए मैंने ये देखिए बाउल में मैंने थोड़ा सा पानी लिया, इसमें हम कॉफ़ी डालेंगे। जो कॉफ़ी के ग्राउंड्स होते हैं ये नेचुरल एक्सफोलेंट का काम करते हैं, जो हमारी डेड स्किन को रिमूव करके हमारी स्किन को रिफ़्रेश करते हैं। देखिए इस मिक्सचर को आप ढंग से मिक्स कर लीजिए और सिंपली आप अपने हैंड्स पे सर्कुलर मोशन में इसको अप्लाई करिए। ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेथड है। नेक्स्ट जो स्क्रब है वो है राइस हनी स्क्रब। इसके लिए मैंने दो चम्मच यहाँ पे शहद ले लिया है। इसमें मैं ये देखिए बारीक पिसे हुए चावल डाल रही हूँ। अब इसको हमें मिक्सचर को ढंग से मिक्स करना है ताकि इसका एक थिक पेस्ट बन जाए। ये जो चावल है इससे बहुत अच्छी स्क्रबिंग होती है और आपकी सारे डेड स्किन इससे रिमूव हो जाती है। ये भी एक बहुत ही अच्छा स्क्रब बन के हमारे पास रेडी हो गया है। इसको आप सर्कुलर मोशन में अपने हैंड्स पे अप्लाई करिए और उसके बाद आप दो से तीन मिनट बाद अपने हैंड्स को वॉश कर लीजिए। नेक्स्ट जो स्क्रब है वो है टूथपेस्ट सॉल्ट स्क्रब। इसके लिए मैंने टूथपेस्ट लिया है। आपको जो टूथपेस्ट लेनी है वो जेल बेस्ड नहीं होनी चाहिए। ये देखिए आप थोड़ी सी टूथपेस्ट लीजिए और उस पर आपको क्या करना है, थोड़ा सा सॉल्ट स्प्रिंकल करना है। ये बहुत ही अच्छा जो है स्क्रब है जो बहुत ही अच्छी ट्रीटमेंट करता है हमारी डेड स्किन को रिमूव करने के लिए और एक्ने के लिए बहुत अच्छा है ये। आपको इसको सर्कुलर मोशन में ही अप्लाई करना है। इससे सॉल्ट से बहुत अच्छी स्क्रबिंग होती है। ये मैंने जब किया था तो मुझे बहुत एक्चुअली बहुत अच्छा लगा था ये स्क्रब करना, तो ये आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए।
नेक्स्ट जो स्क्रब है वो है आलमंड स्क्रब। इसके लिए मैंने क्रश किए हुए आलमंड्स लिए हैं। इसमें मैं जो ऑयल डाल रही हूँ वो भी मैं आलमंड ऑयल ही डाल रही हूँ। इसमें आप कोकोनट ऑयल, ऑलिव ऑयल या और कोई भी कॉस्मेटिक ग्रेड ऑयल डाल सकते हैं। आप चाहें तो इसमें आप कोई भी एसेंशियल ऑयल जैसे कि रोज़, लेमन भी डाल सकते हैं। आपको अगर इसको स्क्रब करके, स्क्रब को अगर आपको स्टोर करके रखना है तो आप किसी भी सील्ड जार में इसको स्टोर करके रख सकते हैं। आपको इसको ड्राई प्लेस पे कहीं पे भी रखना है। ये काफ़ी वीक्स तक यूज़ करने लायक रहता है। Next one is coconut sugar scrub. इसके लिए मैंने नारियल का तेल लिया दो चम्मच और उसमें मैंने सिंपली चीनी जो है थोड़ी सी डाल दी है, आधा चम्मच के करीब। अब आपको इसमें कुछ नहीं डालना, सिंपल आपको इसको मिक्स करके आप इसको अपने फेस पे या फिर हैंड्स पे अप्लाई कर सकते हैं। ये ड्राई स्किन वालों के लिए बहुत अच्छा है क्योंकि ऑयल से हमारी जो ड्राई स्किन होती है उसको नरिशमेंट मिलती है और उसको सॉफ्ट होने में हेल्प मिलती है। अब हम बनाएंगे एलोवेरा शुगर स्क्रब। इसके लिए मैं यहाँ पे half tablespoon aloe vera gel ले रही हूँ। इसमें मैं हाफ ही टेबल स्पून जो है शुगर ऐड करूँगी। एलोवेरा जो जेल जो है वो ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। आपको सिंपली इन दोनों चीज़ों को क्या करना है, मिक्स कर लेना है। आप स्पून से या फिर हैंड से इसको मिक्स करके आप अपनी हैंड्स पे या फिर अपने फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको सारे स्क्रब्स अच्छे लगे हों तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.